सास्त्रका तुस्सी देख रही हो पंजाब मेल यूर्स से टीवी मैं सोख़ टिपकार संधू लेके हाजीरो प्रोग्राम इंफोर्मीशन डोस इन्फरमेशन डोज वो प्रोग्राम है जिस देवे चोटिया छोटिया गलां देवल त्या अंद वोने या जो त्या अंद दिन्ने में जिनना चीज़ा दे बारे सानों पता नहीं हुंदा पर जदों पता लाग चन्द है फिर असी सोच दियां कि अच्छा एचीज एद्धा ओने जिस एद्धा हुंदि या तो निकीया श्याहां चीज़ां दे जीन्दगी में पता हुना बहुत जरूरी है तो जडा चीजनां साड़र वाश जाना हनोसी थाषी ज़िए कि मनों कामना हते बहुत मिल द है चाहिए पहला गहाल कर देंगा जी सरुवर में पहला गए सरुवर दे विच्छ जो अम्रित शाकदेंगे उतेश नान कर देअँ पर कदेश यह नहीं सोचे की ए जाल ओंदा कितों हैं खन्सली दे माधियम रही हर मंदरसा न स्रोवर दे विछ शामिल होंदा है सो दो किमें वह खती बहुंख यह तो फिर किमिस रोवर दे विछ पर जाूंदा है इस है फिर फिले कढ़ कहाणी है कहाणी यक्रानी यानि इतहास पाणी ग sesame सेवा ने बाबा अम्रीक सेवा ने भौंढेन चाल jej . पानी जो हैं इक नहर दे रहें हनसली दे विछ पेटत या चांद है, महराजर न्टी सिंग दे टाइम दी जगल कर लिये तो उनना ने बत्ती खूल वा के पाणी दे प्रबंद दी जड़ी सेवा है उलाई सी उसतो बाद जो गल कर लिये तो उत्यरेंदे 81 सादू ने नेर दी सेवा दी जड़ी खुदाई है उकर वा के एक खाल बन वा के रावी दर्यातों एक नेर दी खदाई कर वा के खाल बन वा के पाणी दा प्रबंद कीता यानि कि उनना ने जलनो स्रोवर तक ले जान तक दा प् गुर्मक सिंग जी वनों कई महाराजियां ते परबंदकान दीगी मदद दे नालम इस नहर दी खरीद कीती गई ते उस ते नेर बनवा के इस दा जालदा जो परबांद है उसनों कीता गया इस नेर दे फिचों अंडरग्राउंड हंसली बना के जो साढ़े आठ फोट किलोमेटर दी हंसली है उसनों बना के ते पंजाब फोट चौड़ा रस्ता जड़ा है उखरीद के एक हंसली दा रूप दिता जानता है इस हंसली दे दुआरा पाणी जड़ा है नैर तो हर मंदर साइब दे श्रोबर तक ले जाया जानता है हंसली दे गेट जरूरत पैन ते खोल दिता जानता है बाबा मुरीक सिंग जी ने ए वी दस्या है कि उना ने एक होध बनाई है जिस दे विच पानी कठा करले जानता है इस होध दे विच कोई lighting दा system नहीं है जिस दा कारण ए वी है कि जदो lighting system रख्या जानता है तो मख्या मच्चरदे लोग वोड़र हो जणता है ताक पाणी गंदा न होवे तो यह भी एक गल बन दी है कि उनने यह भी दर से आई कि एप पाणी नू छान के पेद जानता है चान के यानि के पाणी जड़ा है बिल्कुल साफ होके ही अग्गे होद दे विच एकठा होंदा है जो दो भी लोड पैंदी है तो होद तो हंसली तो हंसली तो सुरोवर तो किस पाणी नो लजाया जानदा है जो ले चल दियां अगली इंफूमेशन डोस दे वाला जिसे विच में दसने चावांगी जो कैया जिता जावे की अजरेहा वी एक पिंड है जिते सिर्फ औरतां दा राज चल दा है मर्दा दी नो एंट्री है तो जही गलती कोई भी विश्वास नहीं करेगा पर हाँ यह बिलकुल साच है क्योंकि जिते मर्दा दी एंट्री नहीं है सिर्फ ते औरतां दा राज चल दा है औरतां दी गलबात हुँदी है औरतां ही रेंदियांने जहा वी एक पिंड है एपिंड पिंड्य केणियाद विच जिना ने कती साल पिंड्ला इसे पिंड्य शुरुवार्त किती सी इस पेंड दी शुरुआत एकर बेका नाम दी औरत ने कीती सी, जिसने मर्दा दे वल्लों औरतां दे उत्ते अत्या चार करन दे विरोध नू लेके गालबाद शेडी सी जो दो उसने उसने विरोध करना शुरू किता था, मर्दा ने उना ते हमला करना शुरू कर देता जो दो हमला होया थो ऑजखमी हो गई, जिस्तो बाद उसने सोचिया कि यो न इक जहा पिंड बनाया जावे जित्ते मरदां दी 9 अंटरी होई, यानी कि सिर्फ ते सिर्फ और्तां न राज होई उस टाइम दी उन्हा ने एक शुरुवाद किती से जिस दे वेच पंदरा हो होर और्तां ने उन्हानों समर्थन देता यानि के 15 ओरतां दे इस ग्रुप दे नाल इस पंट दे श्रुवाद किती गई जे गल खाल लिये इस पंट दी ता इस पंट दे विच आज बच्चेयां दी स्टडि तो लाए के बच्चेयां दी बढ़ाई तो लाए के निकिया निकिया सहूलता जड़िया ने ओवी मजूद ने यानि के हार सहूलता जड़िया इस पिंड देविच मिल जानती है पुर्षपरदान देश देविच उना पीड़त औरता नू एक टिकाने वजो पिंड मिले आ है तह उस टाइम है पिंड जड़ा है औरतां देवासे स्थान बने जानता है जा फिर जो औरतां बाल व्यात दुपी होके तो बार चले जान दो उना देवासल देविच विच आज जो उत्ठान पर मिशास्तन ने एवी एक फैंसला ले आए कि जो वी जमीन है ओ औरतां दे नाम ते रजिस्टर्ड होवेगी जिसनों लेके उथो दिया रेन वाली हर एक औरत बेहद खुश है ले चल दी अगली इंफोमिशन डोस दे वल कई वारी पिंडा दा नाम उथो दियां कुछ ना कुछ गलना तो पहिंदा है जिसनों जहाज जान वाला पिंड क्या चांदा है क्योंकि उथे हार कारदे उपर कोई ना कोई जहाज जरूर मिलता है जे जहाज नहीं होएगा ता शिप जरूर मिलेगी जे शिप नहीं होएगी ता टैंक जरूर मिलेगा सो टैंक होवे शिप होवे जा फिर जहाज होवे कोई ना कोई चीज जरूर खड़ी मिलेगी सो इसनो जहाजन वाला पेंडेस करके क्या जान दे है क्योंकि बहुत जादा जड़े कारणे उना दे उपर सिर्फ जहाज खड़े नजरौंदेने असी एंज भी कह सकते हैं कि उत्थों दे खड़े जहाज दा कुछ ना कुछ कारण में ज़रूर होएगा कारण ये ऊबी हो सकता है कि उत्थों दे जना डे करण दे उपर जहाज खड़े नजरौंदेप कोई नकोई मेंबर जड़ा है वो फौर आनदे वीच जुरूर कम करता है जा फिर फॉरन दे विच सेटल है जिना करा दे उपर सान नो टैंक दिखाई दिन दे ने आसी इंज भी कह साकते हैं कि उना दा कोई ना कोई मैंबर आर्मी दे विच जरूर होएगा जिना करा दे शिप खड़ी है उस दा इतिहास कुछ वख रही है जिना करा दे उपर खड़ी जहाज दान जारा एक एयरपोर्ट दी तरह लागता है एयरपोर्ट ते उसी बहुत सारे जहाज जरूर देख दिया इसे तरह ही हारे कार दे उपर खड़ा जहाज ए जिलागता है कि जिमें एरपोर्ट दा निजारा हुन दूर तो 2 किलो मीटर दूर तो भी दिखना शुरू हो जानता है जे कर तोसी जहाजा वाले पेंट दे गाल कारते हुं तो उस पेंट दा नाम है लांपडा जे लामड़ा पिंड़ दी गाल कर लिए ता उथे एक कारदे उपर एर इंडिया दा जहाज खड़ा दिखाई देंदा है एर इंडिया दा जहाज इस तरह बनाया गया है जिमें असली जहाज हुनदा है पर असली नहीं है उसनों ईक वाटर टैंक ते रूप दे विच डिजाइन केता किया वाटर टijnक दे रूप दे विच डिजाइन किता है जहाज जे थहाज नों तुसी इस दे बारे पुछोंगे ता तुँछाजनों शिद्धा लए जाएगा संतोक सेंग देकार जे तुसी गल करोंगे कि असी जाना है शिप वाले कार यानी के जिना ने पाणी वाला जहाज बनाया हुए तद सिद्धा थवनू ले जाने के तर सेम से इंग बब्बु दे कार जे इस जहाज नो बढ़ अंदी गल कार लिये ते इस नो बढ़ अंदे वेच एक साल तो वद्धा समा लगा सी इस जहाज दी जे गल कार लिये ते इस जहाज नो नात नाम दे एक कारीगर ने बनाया सी तो इस जहास दे पिछे कोई न कोई रीजन जुरूर शेपया होया तो रीजन की यह यह है ता सेम सिंग बबबू जोदो पहली अपनी होंग कांग दी जर्नी दय लेई ग herb सेनं तोना ने अपना पहला सफर जहास दे राही किता सी जहाज जानी के पानी वले जहाज शिप देराई किता सी उस्तो बाद उनना ने अपने बच्चियानों इस दिर जर्नी बारे दस दे होए किया है कि असी अपने कार्धियों पर शिप ज़रूर बढ़ावागे ता उना ने एक शिप बढ़ाई जिसनों बढ़ाण दे वेच एक साल दा समलाग किया जो 1995 दे वेच तर सेम सिंग बबबू ने अपने कार्धियों ते शिप तियार करवाई ता उस दो बाद इस पेंड वेच हर एक कार्धियों पर कुछ ना कुछ देखन नों जरूर मिल दा है चाहे ओ हुवे पानी वाला जहाज जिसनों असी शिप के दिनने या चाहे ओ हुवे टैंक दे रूप दे विच वाटर टैंक दा डिजाइन चाहे ओ हुवे एर इंडिया दा जहाज ऐसे करके ही इस पेंड नों जहाज जां वाला पेंड किया चांदर जे गल कर लिए बच्चेना दे स्कूल दी ता स्कूल पुराणे समयां दे विच गौर्मेंट स्कूल दे विच जालतर बच्चे पढ़ते सी जिते टाटते बैटके विच पढ़ाई हुन दी सी बच्चे कार्तों भी अपना बैठन दे वासते कुछ ना कुछ इंतर्जाम जरूर करके लेक जान दे सी उस तो बाद दे स्कूल दे विच गुछ ना कुछ सिस्टेम चड़ा और चेंज हुन दा गया जे पुराणी समय दे गाल कर लिए तो बच्चेया नू अधिहापक दा बहुत ज़्यादा डार हुन दा सी टीचर तो ज़्यादा माप्यादा डार हुन दा सी कि जे पढ़ाई दे विच कट माक्स आए ता करतों ज़्यादा चिड़का पैन किया जे हुन दे स्कूल दी गाल कर लिए तो सारे स्कूल हाई टेक हुगे ने जिस दे विच अलाग लाग तरीकें दे नाल पढ़ाया चांदा है जे गाल कर लिए वखरी वखरी स्कूलां दी ती आजकल इस तरह दे स्कूल भी ने जित्ते स्टड़ी करन दे वास्ते बच्चे खुद डिसाइड कर देने कि उनाने की पढ़ना है, की में पढ़ना है, ते केड़ टाइम टेबल की में दा होना चाहिद है अमेरिका देविचे एक स्कूल है, Sudbury Valley School, जिसे विच बच्चे खुद डिसाइड करदेने, ति उनना ताइम टेबल की होना चाहिदे, उनने किस तुरीक्टि दे नाल पढने, उनने किस आईडेस तो पढने, उनना ताइम किन्ना होना चाहिदे, ते खेड़न दा टाइम किन्ना होना चाहिद है, इसाब कुछ डिसाइड कर देने स्टुडेंट्स जी गल कर लिए एक अमेरिका दे विच एक होड स्कूल है, सिलिकॉन वेल स्कूल जेसे स्कूल दे विच प्रमप्रगत रिके दा बिल्कुल ही विरोध किता जान्द है यानि के पुराणे तरीके देनाल बच्चियानों बिल्कुल नी पढ़ाया जान्दा, उन्हानों सिंगिंग मेथड देनाल पढ़ाया जान्दा, 3D मॉडल दे नहीं पढ़ाया जान्दा, आई पैट ते पढ़ाया जान्दा, ते उन्हानों अनुसार ही पढ़ाया जान्द जे मौकु को प्लांटिंग स्कूल दी गाल का ली ता आए नाइजीरिया दे विचस दित है ए स्कूल अज़े हा स्कूल है जो पाणी दे उपर तारता है पाणी दे उपर तरन वाला ए स्कूल जिस दे विच एक टाइम ते हंड़ स्टूडेंट स्टूड़ी कार सकते ने आज दियां इन्फोर्मेशन डोस होर इन्फोर्मेशन डोस दे कुछ होर पॉइंट्स कुछ होर गल्ला बतल है के इसे तरह हाजर हुन दे रमागे तूसी देख देरो पंचाब में लियोस से टीवी सास्रेकाल